Hello friends, welcome to my YouTube channel. हम cost accounting का चैप्टर कर रहे थे MATERIAL COST। MATERIAL COST की हमारी एक क्लास हो चुकी है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रहा हूँ, आप जाकर पहले उस वीडियो को देखेंगे, उसके बाद आपको ये क्लास समझ में आएगी। ठीक है, तो फर्स्ट क्लास में जो मैंने आपको कराया था, एक बार मैं फर्स्ट क्लास पे लाता हूँ। तो फर्स्ट क्लास में मैंने आपको देखो मटेरियल के कुछ बेसिक सी बातें, मटेरियल के टाइप्स, ठीक है, मटेरियल कॉस्टिंग क्यों करते हैं, और मैंने वेरियस स्टॉक लेवल की बात वहां पर करी थी, और वेरियस स्टॉक लेवल के अंदर मैंने आपको EOQ के बारे में कर बता दिया था, और मैंने EOQ के कुछ क्वेश्चंस भी कराए थे। ठीक है, ये वीडियो लास्ट तक देखना क्योंकि मैं फर्स्ट क्लास से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो B.COM में कई बार पूछा गया है, वो मैं इस वीडियो के लास्ट में कराऊंगा। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास जो हमारी है, जो मैंने वहां पर बात की थी वेरियस स्टॉक लेवल की, उसी से रिलेटेड हमारी आज की क्लास होने वाली है। ठीक है, यहां पर देखिए आज मेरा वेरियस स्टॉक लेवल में ये कुछ स्टॉक लेवल्स की हम बात कर रहे हैं। आप देखेंगे ध्यान से तो चीज़ें आपको बिल्कुल समझ आएंगी, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, सबसे पहले देखिए टाइप्स ऑफ स्टॉक लेवल। पहला टाइप मेरे तरफ से कौन सा आ रहा है, maximum stock level. Maximum stock level का मतलब क्या होता है, ये वो लेवल होता है मटेरियल के स्टॉक का जहां पर कंपनी इसके बाद कोई भी स्टॉक स्टोर करने से मना कर देती है, यानी कि ये मैक्सिमम लेवल। आप भी समझते हो कि किसी भी कंपनी या किसी भी व्यक्ति का एक मैक्सिमम लेवल होता है, उस मैक्सिमम लेवल के बाद हम वो स्टॉक या मटेरियल नहीं लेते। तो यहाँ पर भी ये मैक्सिमम लेवल से मतलब ये है। इसका फॉर्मूला क्या होगा, रीऑर्डर लेवल, रीऑर्डर क्वांटिटी। अगर रीऑर्डर क्वांटिटी का मतलब समझना चाहते हो तो EOQ समझ सकते हो। Minimum consumption, minimum lead time. ये लीड टाइम क्या होता है, ये सारे क्वेश्चंस में आपको गिवन होंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर आता है आपका MINIMUM LEVEL। MINIMUM LEVEL का मतलब होता है कि मिनिमम कितना रखना है, यानी मिनिमम इससे नीचे नहीं जाना चाहिए, उसको हम बोलते हैं MINIMUM LEVEL। ठीक है, MINIMUM LEVEL का मतलब होता है कि स्टॉक का लेवल, मटेरियल के स्टॉक का लेवल इससे नीचे नहीं जाना चाहिए। इसका फॉर्मूला क्या होता है, रीऑर्डर लेवल। फिर आता है normal consumption multiply normal lead time. अगर किसी क्वेश्चन के अंदर नॉर्मल कंजम्पशन या नॉर्मल लीड टाइम नहीं है तो इसके जगह आप average consumption, average lead time का यूज कर सकते हो। एवरेज लीड टाइम कैसे निकालेंगे, maximum lead time plus minimum lead time divided by 2। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर आता है आपका रीऑर्डर लेवल। रीऑर्डर लेवल का मतलब होता है कि मटेरियल के स्टॉक का वो लेवल जहां जहां पर आने के बाद दोबारा से ऑर्डर को प्लेस कर दिया जाता है, यानी नए ऑर्डर के लिए ऑर्डर कर दिया जाता है, यानी नए मटेरियल के लिए ऑर्डर कर दिया जाता है, इसको बोलते हैं रीऑर्डर लेवल। इसका फॉर्मूला क्या होता है, maximum consumption multiply maximum lead time. ठीक है, इसके जगह आप EOQ में निकालते हो, इसका भी यूज करते हो। ठीक है, यहां तक की बातें मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गई होंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, फिर यहाँ पे देखिए कुछ बातें और करते हैं। फिर आता है average stock level. Average stock level का मतलब क्या होता है कि एवरेजली आपके पास कितना स्टॉक होता है, ठीक है। जब भी एवरेज की बात करेंगे तो हम minimum level plus maximum level divided by two. एक फॉर्मूला और है, वो क्या है, MINIMUM LEVEL plus one upon में टू ऑफ रीऑर्डर क्वांटिटी, यानी EOQ की बात कर रहा है यहाँ पर, ठीक है। फिर आता है डेंजर लेवल। डेंजर लेवल का मतलब क्या होता है, स्टॉक का वो लेवल, मटेरियल के स्टॉक का वो लेवल जहां पर हम तभी पहुंचते हैं जब कोई इमरजेंसी आ जाती है, ठीक है। इमरजेंसी से पहले हम उस लेवल पे नहीं जाते हैं, ठीक है। ऐसा जनरली नॉर्मल केसेस में नहीं होता, इमरजेंसी के केसेस में होता है। जैसे मान लो अभी आपको पता है कि कुछ आ, ये कोरोना का चल रहा है सब कुछ, तो कोरोना में आपने देखा होगा कुछ टाइम के लिए इन्होंने लॉकडाउन कर दिया था बिल्कुल, और कुछ एसेंशियल प्रोडक्शन फिर भी हो रहे थे। तो जो एसेंशियल प्रोडक्शन हो रहे थे उनमें ही भी कुछ ऐसा लेवल आ गया होगा, डेंजर लेवल, इसको बोलते हैं इमरजेंसी कंडीशन, ठीक है। बात समझ आ रही है। डेंजर लेवल का फॉर्मूला क्या होता है, average consumption multiply reorder period in emergency condition. ये क्वेश्चन में गिवन होगा, ओके। यहां तक की बातें आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है। इन सब का मैं पीडीएफ में पीडीएफ बना के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ओके। अब मुझे कुछ क्वेश्चंस कराने हैं। क्वेश्चन कराने से पहले मैं आपको बताता हूं कि मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी, लेकिन उसमें कुछ वॉइस की दिक्कत आ गई थी, तो मैंने पूरी वीडियो बनाने के बाद मुझे पता चला कि इसमें वॉइस में प्रॉब्लम आ गई, इसलिए मैं दोबारा से शूट कर रहा हूँ। तो मैं उन्हीं क्वेश्चंस को दोबारा से लूँगा, ठीक है। और ये मैंने आपको चार क्वेश्चंस लिए हैं, फोर क्वेश्चंस है आपके पास। बेटा अगर आप मेरे फोर क्वेश्चन सही से समझ लेते हो तो आप अपने टेन ईयर के B.COM, B.COM ऑनर्स के टेन ईयर के लगभग लगभग सारे क्वेश्चन कर लोगे, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस कर लोगे, आराम से कर लोगे, ठीक है। तो आइए जरा पहला, और दूसरी बात है कि मैं इन क्वेश्चन को आपको स्क्रीन पे भी दिखा दूंगा ताकि आप चीज़ों को समझो। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। तो आइए जरा फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पे भी है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखेंगे क्या कह रहा है। First question, two component of X and Y, दो कंपोनेंट की बात कर रहा है, एक है एक्स और दूसरा कौन सा है वाई, आर यूज एज फॉलोज। इस तरह से आप यूज करते हो। कैसे यूज करा है आपने? नॉर्मल यूजेस आपका होता है 600 यूनिट पर वीक, यानी दोनों कंपोनेंट एक्स भी और वाई भी 600 पर वीक का आप यूज करते हो। मैक्सिमम यूजेस जो आपका आता है वो 900 यूनिट का आता है पर वीक, यानी दोनों कंपोनेंट का। मिनिमम यूजेस आता है 300 यूनिट पर वीक, ठीक है, ये भी दोनों का, यानी ये दोनों के ही बारे में डिटेल देके एक्स और वाई दोनों के लिए। रीऑर्डर क्वांटिटी एक्स की जो है वो 4800 यूनिट्स की है और वाई की 7200 यूनिट्स की है। और रीऑर्डर पीरियड जो है आपका वो एक्स के लिए 4 टू 6 वीक का है और वाई के लिए 2 टू 4 वीक का है, यानी ये मिनिमम और ये मैक्सिमम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कैलकुलेट क्या क्या करना है, reorder level, minimum level, maximum level और एवरेज स्टॉक लेवल, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
मैं क्वेश्चन को कराता हूँ इसको और ध्यान से देखेंगे कि हमारे पास जो जो चीज़ें हैं उसके हिसाब से हम बात करते हैं। तो आइए ज़रा सॉल्व करते हैं बेटा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। तो सबसे पहले सॉल्यूशन पॉइंट नंबर ए का। पॉइंट नंबर ए में क्वेश्चन ने क्या कहा है आपसे? पॉइंट नंबर ए में क्वेश्चन कह रहा है कि री ऑर्डर री ऑर्डर लेबल बताओ। तो री ऑर्डर लेबल का फॉर्मूला आप जैसी क्वेश्चन करोगे तो वीडियो में जो भी मैंने स्टार्टिंग में फॉर्मूले बताए हैं उसको पहले अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे, उसके बाद आप सॉल्यूशन देखोगे तो आपको चीज़ें समझ में आएंगे कि फॉर्मूला मैंने कैसे लिया है। ठीक है, रीऑर्डर फॉर्मूला, इसका फॉर्मूला क्या होता है? मैक्सिमम यूसेज या maximum consumption multiply maximum lead time. ठीक है, मैक्सिमम लीड टाइम या मैक्सिमम पीरियड जो भी गिवन होगा, इसके हिसाब से आपको करना है। तो हम यहाँ पे दो कंपोनेंट की बात करें, कंपोनेंट एक्स और कंपोनेंट वाई, दो कंपोनेंट की बात कर रहे हैं। तो एक्स की बात अगर हम करें तो अभी आपने क्वेश्चन में देखा कि एक्स कंपोनेंट की अगर आप बात करते हो तो यहाँ पे देखो मैक्सिमम यूजेस दोनों का दे रखा है और मैक्सिमम लीड टाइम भी मेरे पास दोनों का है। तो मैं फटाफट से करता हूँ। तो यहाँ पर मैक्सिमम कंजप्शन 900 यूनिट्स का है दोनों के लिए और मैक्सिमम लीड टाइम इसका सिक्स वीक का है। ओके, सिक्स वीक का सिक्स मैक्सिमम टाइम है। तो ये टोटल कितने यूनिट हो गए? फिफ्टी फोर हंड्रेड यूनिट्स। तो ये होगा आपका रीऑर्डर लेवल। आगे बढ़ते हैं, वाई की अगर मैं बात करूं तो वाई के लिए, तो वाई के लिए कह रहा है कि यहाँ पर भी 900 यूनिट्स का ही था, शुरू में ही मैंने बता दिया, और इसका जो मैक्सिमम लीड टाइम है वो फोर वीक का है। आप क्वेश्चन में देख चुके हो फोर वीक का है। तो ये हो गए थर्टी सिक्स हंड्रेड। ओके, तो ये भी यूनिट्स में आ गया। तो मैंने ए पॉइंट का आंसर दे दिया है रीऑर्डर लेवल से related. Point number B, point number B में कहता है कि आपको निकाल के दिखाना है MINIMUM LEVEL. तो MINIMUM LEVEL निकालने के लिए MINIMUM LEVEL का फॉर्मूला हम लिखेंगे सबसे पहले। तो MINIMUM LEVEL का फॉर्मूला क्या था, मैंने पहले बताया कि आपने कॉपी में नोट कर लिया है फॉर्मूला, मैं ऐसे उम्मीद कर रहा हूं। तो reorder level, reorder level minus यहाँ पर क्या करेंगे, नॉर्मल कंजम्पशन, नॉर्मल कंजम्पशन या यूजेस जो भी आप लिखना चाहो, normal consumption multiply normal lead time, normal lead time. तो नॉर्मल कंजम्पशन नॉर्मल टाइम। तो अब मैंने यहाँ पे देखो, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि अगर नॉर्मल ना दिया हो तो एवरेज निकालते हैं। देखो इस क्वेश्चन के अंदर अगर आप क्वेश्चन देखते हो तो इस क्वेश्चन के अंदर कहीं भी नॉर्मल की बात नहीं कर रहा था, तो मुझे एवरेज निकालना पड़ेगा, एवरेज लीड टाइम निकालना पड़ेगा। तो आ जाइए जरा, यहाँ पे देखते हैं री ऑर्डर लेवल। री ऑर्डर लेवल दो कंपोनेंट थे, एक एक्स और दूसरा कौन सा था, वाई। तो री ऑर्डर लेवल मैंने अभी अभी कैलकुलेट किया, एक्स का 5400 यूनिट्स का था, ठीक है, और माइनस कर देंगे नॉर्मल कंजम्पशन। नॉर्मल कंजम्पशन दिया हुआ है, वो दिया है 600 यूनिट्स का, और मल्टीप्लाई नॉर्मल लीड टाइम तो है नहीं बेटा, तो इसकी जगह मैं क्या निकालूंगा, एवरेज लीड टाइम। तो एवरेज लीड टाइम कैसे निकालूंगा, तो जो भी मिनिमम लीड टाइम होगा और मैक्सिमम डिवाइडेड बाई 2। तो मिनिमम है 4, मैक्स एक्स के लिए मिनिमम है 4, मैक्सिमम 6, तो हो गए 10, 10 डिवाइडेड बाई 2 यानी 5 वीक्स आ जाएगा ये, ठीक है। तो ये प्लस माइनस करोगे तो ये हो गए आपके 2400 यूनिट। आगे बढ़ते हैं, Y की बात करते हैं। तो Y का जो है रीऑर्डर लेवल कितना है, 3600 यूनिट का, 3600 यूनिट्स, और माइनस कर दो नॉर्मल कंजम्पशन, दोनों का सेम ही था यानी 600 यूनिट्स का ही था, और मल्टीप्लाई एवरेज लीड टाइम, तो एवरेज का 2 प्लस 4 डिवाइडेड बाई 2 यानी 6, 6 डिवाइडेड बाई 2 तो यानी 3 वीक का आ जाएगा। तो 3 वीक्स का आ जाएगा, तो ये हो जाएंगे आपके प्लस माइनस करके 1800 यूनिट्स। तो मेरे ख्याल से आपको चीज़ें समझ में आ रही है, सारा फॉर्मूले पे बेस्ड है बेटा, कोई भी कुछ यहाँ पर कॉन्सेप्ट वाली बात ज़्यादा है नहीं। आगे बढ़ते हैं, कुछ बातें और करते हैं। Point number C, point number C की बात करें जरा। पॉइंट नंबर सी में हमें निकालना था, वो निकालना था मैक्सिमम लेवल। तो यहाँ पर आ जाओ, मैक्सिमम लेवल निकालो। तो मैक्सिमम लेवल निकालने के लिए मेरे पास फॉर्मूला क्या था, अभी अभी आपने अपनी कॉपी में लिखा है, बताओ क्या फॉर्मूला था। वो था reorder level, reorder level minus sorry reorder level plus reorder, reorder quantity और minus minimum consumption, minimum consumption multiply minimum lead time, minimum lead time, यही था फॉर्मूला। तो मैं अकॉर्डिंगली वैल्यू रखता हूँ x का और दूसरा कौन है y। तो x की बात करते हैं तो रीऑर्डर लेवल x का कितना है, अभी अभी आपने निकाला, ये देखो ऊपर ही कैलकुलेशन कर रखी है। रीऑर्डर लेवल कितना है, रीऑर्डर इसका लेवल है 2400 का और प्लस रीऑर्डर क्वांटिटी, ये क्वेश्चन में गिवन है। आप क्वेश्चन में देखोगे तो ये रीऑर्डर क्वांटिटी गिवन है। तो रीऑर्डर क्वांटिटी जब क्वेश्चन से हमने देखा, मैं दिखा दूं एक बार, ये देखो रीऑर्डर क्वांटिटी कितनी है 4800 और 7200, तो दोनों ही गिवन है। तो ये हो जाएंगे आपके 4800 और minus minimum consumption, minimum consumption बेटा 300 यूनिट्स का है, और मिनिमम लीड टाइम इसमें 4 वीक का मिनिमम लीड टाइम था, तो इसको प्लस माइनस करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 900 यूनिट्स का। ओके, यहाँ पर आ जाओ, y की बात कर लेते हैं। तो y के लिए रीऑर्डर लेवल कितना है 3600 का और plus reorder quantity, reorder quantity आपके पास आ गई कितनी, 7200, ये क्वेश्चन में गिवन है। माइनस कर दो मिनिमम कंजप्शन यानी वही 300 यूनिट्स का, और मिनिमम लीड टाइम यानी 2 वीक का। तो यहाँ से आप प्लस माइनस करोगे तो ये आंसर आपके आ गया 10,200 यूनिट्स। ओके, बात समझ में आ रही है? आगे बढ़ते हैं, लास्ट में point number D, point number D में कहा था कि आपको एवरेज स्टॉक लेवल बताना है, एवरेज स्टॉक लेवल बताना है। तो एवरेज स्टॉक लेवल निकालो, क्या फॉर्मूला बताया बताओ? अभी अभी मैंने बताया फार्मूला एवरेज स्टॉक लेवल का। हमने पढ़ा कि ओपनिंग स्टॉक लेवल यानी minimum stock level, minimum stock level जो भी होगा और प्लस जो भी हमारा क्या होगा मैक्सिमम स्टॉक लेवल और अपॉन में 2, minimum stock level maximum stock level upon में 2। तो यहाँ पर आ जाओ, मिनिमम स्टॉक लेवल कितना है, तो मिनिमम स्टॉक लेवल x और y दोनों के लिए सॉल्व करना है। तो x का मिनिमम स्टॉक लेवल कितना था 2400 का, मैक्सिमम कितना था 900 का, मिनिमम लेवल और मैक्सिमम लेवल, ठीक है, और डिवाइडेड बाई कर देंगे कितना 2। ये कुछ गड़बड़ लग रही है मुझे, एक मिनट बेटा, यहाँ पर गड़बड़ ये है कि ये जो आएगा ये 9000 यूनिट्स का आएगा, तो ये 9000 यूनिट्स डिवाइडेड बाई 2, तो ये कितना आ जाएगा, मैं फटाफट से कैलकुलेट करता हूँ। 9000 plus plus 2400 divided by 2, 5700, 5700 unit. Y की बात कर लेते हैं, तो Y का मिनिमम था 1800, मैक्सिमम जो था वो था 10,200 डिवाइडेड बाई 2, ये हो गए आपके कितने, ये हो गए 6000 यूनिट्स। ठीक है, बात समझ में आ रही है? मैं ऐसी उम्मीद करता हूं कि आपको क्वेश्चन नंबर फर्स्ट समझ में आ गया होगा। ठीक है, कोई भी दिक्कत वाली बात तो इसमें थी नहीं, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, बस फॉर्मूले लगाने थे। ओके, तो बस ये हो गया फर्स्ट क्वेश्चन खत्म। आइए जरा सेकंड क्वेश्चन, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, देखिए जरा क्वेश्चन क्या था। G is a product manufacture out of 3 raw material. G नाम का एक प्रोडक्ट है जो तीन तरह के रॉ मटेरियल से बनकर तैयार होता है। ठीक है, तीन तरह के रॉ मटेरियल से बनकर तैयार होता है। रॉ मटेरियल का नाम क्या है, एम, एन और O. Each units of G required ten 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 K G, eight K G and six K G, यानी कि इनके जो मटेरियल की रिक्वायरमेंट होती है वो ten K G, eight K G और सिक्स के जी की होती है of N M N O. फिर बोलता है The reorder level, reorder level of M and N 15,000 kg और 10,000 kg respectively, while the minimum level of O, O का मिनिमम लेवल कितना है, वो है 2500 kg। The weekly production of G various from varies from 300 to 500, यानी कि ये मिनिमम और मैक्सिमम दोनों है। वाइल वीकली एवरेज प्रोडक्शन जो होता है वो होता है 400 यूनिट्स का। तो you are required to compute minimum stock level of M, maximum stock level of N और reorder level of O. Additional information ये दे रखी है। एडिशनल इंफॉर्मेशन में क्या है, कहता है रीऑर्डर क्वांटिटी 20,000, 15,000, 20,000, पीरियड मिनिमम भी दे रखा है, एवरेज भी दे रखा है और मैक्सिमम भी दे रखा है। ठीक है, तो यहाँ पर कैलकुलेशन आपको इसी हिसाब से करके दिखानी है। और एक बात का ध्यान रखना, क्वेश्चन बहुत बड़ा है देखने में, लेकिन सॉल्यूशन ज़्यादा बड़ा नहीं है, सॉल्यूशन छोटा सा ही होता है इन क्वेश्चनों का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आ जाइए करते हैं सॉल्यूशन। तो ये लो सॉल्यूशन नंबर, क्वेश्चन नंबर 2 का सॉल्यूशन फटाफट से देखिए। क्वेश्चन नंबर 2, तो सॉल्यूशन करते हैं। पहली रिक्वायरमेंट, फर्स्ट रिक्वायरमेंट क्या है, ये कह रहा है कि मिनिमम, मिनिमम स्टॉक लेवल बताओ, मिनिमम स्टॉक लेवल बताओ ऑफ किसका, एम का। एम का भी मिनिमम स्टॉक लेवल जानना चाहता है, एम का। तो एम का मिनिमम स्टॉक लेवल बताएंगे तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हमें फॉर्मूला लिख लेना है। फॉर्मूला क्या था बेटा बताओ, अभी आपने कॉपी में लिखा है, reorder level minus normal consumption, normal consumption multiply normal lead time. ठीक है, यही तो था। अगर नॉर्मल मेरे पास नहीं होगा तो मैं क्या करूँगा, निकाल लूँगा एवरेज। तो इस क्वेश्चन में नॉर्मल नहीं दे रखा तो एवरेज दे रखा है, तो मैं एवरेज से अपना काम चलाऊंगा। तो आ जाइए जरा स्टार्ट करते हैं। रीऑर्डर लेवल, रीऑर्डर लेवल बेटा क्वेश्चन में गिवन था, ये देखो मैंने इसलिए क्वेश्चन लिख लिया है ताकि आपको दिक्कत ना हो, मैं बार बार दिखा सकूं। ये देखो रीऑर्डर लेवल क्वेश्चन में गिवन है, कितना है, 15,000 केजी। ओके, और यहाँ पे देखो एवरेज भी गिवन है 3 वीक का, तो इसके हिसाब से मैं काम करूँगा। आ जाइए जरा, रीऑर्डर लेवल कितना है, 15,000 केजी का minus normal consumption. Normal consumption कितना आता है, क्वेश्चन में गिवन है कि नॉर्मली जो है वो 400 यूनिट्स बनते हैं। तो यहाँ पे देखो मैं ऊपर लिख रहा हूँ, समझो इसको, एक यूनिट को बनाने में आपके जो एक्सपेंस मतलब मटेरियल लगता है वो 10 केजी का लगता है। अब नॉर्मली 400 यूनिट्स अगर बनते हैं तो कितना मटेरियल लगेगा, 400 मल्टीप्लाई 10 यानी 4000। बात समझ आ गई, 4000 केजी। तो नॉर्मल कंजम्पशन में कितना डालूंगा, 4000 केजी, और multiply normal lead time, normal lead time तो है नहीं तो मैं एवरेज लीड टाइम लेता हूँ 3 वीक का, तो 3 वीक का टाइम आ गया। तो ये बता दो कितना आ गया, ये हो गए 15,000 केजी और इनकी मल्टीप्लाई करोगे तो 12,000 केजी। इट मीन्स ये आंसर आ गया आपका 3000 केजी का। तो मेरा आंसर नंबर फर्स्ट आ गया 3000 केजी का। कोई दिक्कत नहीं सर, बिल्कुल भी दिक्कत वाली बात तो है ही नहीं। चलिए वेरी गुड, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ओ पॉइंट नंबर 2। तो इसका जो पॉइंट नंबर 2 था, पॉइंट नंबर 2 में कहता है कि आपको निकाल के दिखाना है मैक्सिमम स्टॉक लेवल। तो मैक्सिमम स्टॉक लेवल की बात कर रहा था, मैक्सिमम स्टॉक लेवल निकाल के दिखाते हैं। तो मैक्सिमम का फॉर्मूला मैं पहले लिख लेता हूँ ताकि आपको चीज़ें समझ में आती रहें। मैक्सिमम का फॉर्मूला क्या था बताओ, मैक्सिमम का फॉर्मूला क्या था? मैक्सिमम का फॉर्मूला था reorder level, reorder level plus reorder quantity, reorder quantity minus minimum consumption, minimum consumption multiply minimum time. यही तो था, इसलिए मैंने कहा था कॉपी में फॉर्मूला पहले लिख लो, मैं बार बार उसका यूज़ करता रहूँगा। ओके, तो यहाँ तक की बातें हो गई आपकी। आगे चलते हैं। री ऑर्डर लेवल, तो री ऑर्डर लेवल क्वेश्चन में गिवन है, वो कितना है 10,000 केजी का, 10,000 केजी का प्लस री ऑर्डर क्वांटिटी, ये भी क्वेश्चन में गिवन है, ये है 15,000 केजी का, माइनस मिनिमम कंजप्शन। अब बेटा यहाँ पर देखो वही बात आ गई कि अगर आप ये क्वेश्चन में ये निकालना था हमें एन का, तो एन का जब मैं निकाल रहा हूँ तो आपको ये समझना है कि एन का एक यूनिट बनने में 8 केजी मटेरियल का यूज होता है। तो एन का जो मिनिमम मिनिमम जो प्रोडक्शन होता है वो 300 यूनिट का होता है, क्वेश्चन में गिवन है। तो 300 यूनिट मल्टीप्लाई 8 यानी 2400 यूनिट्स का जो है ये आपका मिनिमम 2400 केजी का ये आपका मिनिमम मटेरियल की रिक्वायरमेंट होती है। तो मिनिमम कितना आ गया 2400 केजी का, 2400 केजी का, और multiply minimum lead time, minimum lead time है 4 वीक्स का। तो बस इसकी करते हैं मल्टीप्लाई और आपका आंसर आपके सामने आएगा। तो ये हो गया 25,000 केजी, और इसको जरा करके देखते हैं कितना आ गया ये।
बताओ कितना आ गया ये 2400 और मल्टीप्लाई करो 4 वीक से तो ये हो जाएगा 9600। तो अगर आप माइनस करते हो तो आंसर आ जाएगा 15,400 केजी। अब लास्ट में क्वेश्चन कहता है कि रीऑर्डर लेवल बताओ ओ का, यानी प्रोडक्ट ओ जो है, कंपोनेंट ओ जो है उसकी बात कर रहा है। ये कह रहा है कंपोनेंट ओ का रीऑर्डर लेवल बताओ, तो रीऑर्डर लेवल आपको बताना है। तो रीऑर्डर लेवल का फॉर्मूला क्या था, इसका तो सिंपल था, maximum consumption multiply maximum lead time, यही तो था। तो maximum consumption maximum lead time करो फटाफट से। तो मैक्सिमम कंजम्पशन कितना है, ये तो क्वेश्चन में गिवन है, वो है फाइव हंड्रेड यूनिट्स का, 500 यूनिट्स का। अब वही प्रॉब्लम दोबारा से आ गई कि भाई अगर 500 यूनिट्स हैं, यहाँ पे समझना प्रॉब्लम क्या है, अगर 500 यूनिट्स है, एक यूनिट जो है वो बन के तैयार होते हैं 6 केजी में, तो टोटल कितने यूनिट की रिक्वायरमेंट होगी बताओ फटाफट से बताओ। 500 मल्टीप्लाई 6 तो टोटल 3000 केजी की रिक्वायरमेंट होगी। अब मैं इसमें फॉर्मूले में रखता हूँ तो मैक्सिमम कंजम्पशन कितना आ गया 3000 केजी का, और मैक्सिमम लीड टाइम कितना है 6 वीक का, तो ये आंसर आ जाएगा आपका कितना 18000 केजी। ओके, तो बस ये भी आपका क्वेश्चन हो गया सॉल्व। देखो बेटा इसके क्वेश्चंस थोड़े बड़े-बड़े होते ही हैं, और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो आप लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब भी करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर भी करें, ठीक है, इससे हमें मोटिवेशन मिलती रहती है। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर 3 आपकी स्क्रीन पर, देखिए जरा question number 3, from the following details given below calculate. आपको कैलकुलेट क्या करना है, reorder level, minimum level, maximum level और डेंजर लेवल। बेटा ध्यान रखना कि मैक्सिमम लेवल के लिए आपको रीऑर्डर क्वांटिटी तो चाहिए चाहिए, तो यानी कि एक और हिडन इसमें कैलकुलेशन है जो है रीऑर्डर क्वांटिटी की, वो भी आपको निकालना पड़ेगा, यानी EOQ भी इसमें निकालना पड़ेगा। तो जरा देखो, आप खुद भी समझ सकते हो कि ये डिटेल देखो EOQ से रिलेटेड ही दे रखी है। आपसे बोलता है cost of placing purchase order, यानी ऑर्डरिंग कॉस्ट 20 रुपीज़ की है। फिर आपके पास आता है एनुअल रिक्वायरमेंट जो आती है यूनिट्स की, वो 5000 है। परचेस प्राइस जो है वो यूनिट्स का वो 50 रुपीज़ का है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, फिर आपके पास क्या कहता है एनुअल स्टोरेज कॉस्ट, यानी कि स्टोरेज कॉस्ट का मतलब मैंने आपको बताया था कि केयरिंग कॉस्ट, तो केयरिंग कॉस्ट कितनी है, वो है आपकी 5 रुपीज़ की। तो आ जाइए ज़रा सॉल्यूशन करते हैं इसका। सबसे पहले तो मुझे चाहिए इसके लिए EOQ तो मुझे चाहिए होगा, बाद में मुझे यूज़ करना पड़ेगा, तो मैं सबसे पहले EOQ ही निकाल लेता हूँ ताकि मेरी कैलकुलेशन थोड़ी ठीक वे में चलती रहे। तो सबसे पहले मैं सॉल्यूशन देखेंगे क्वेश्चन नंबर 3 का। तो सबसे पहले मैं EOQ निकाल लेता हूँ, जिसको मैं रीऑर्डर क्वांटिटी के नाम से भी जानता हूँ, और इसको मैं EOQ के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं हम। क्या फॉर्मूला बताया था? Two multiply A multiply O divided by C, यही तो बताया था। तो निकालो जरा, 2 एनुअल रिक्वायरमेंट कितनी है बेटा? 5000 यूनिट्स की, ऑर्डरिंग कॉस्ट 20 है और केयरिंग कॉस्ट 5 है। तो आप जरा फटाफट से देख लो कितना आ जाएगा। ये 5000 मैं फटाफट से कैलकुलेट करता हूँ, 5000 मल्टीप्लाई 20 मल्टीप्लाई 2 और डिवाइडेड बाई 5, इसका अंडर रूट करोगे तो ये हो जाएंगे 200 यूनिट्स के, 200 यूनिट्स। तो आपका रीऑर्डर क्वांटिटी बोल लो से, चाहे EOQ बोल लो, वो आपका आ गया 200 यूनिट्स का। ठीक है, अब मैं रिक्वायरमेंट करता हूँ एक एक करके जो मेरे को यहाँ दे रखी है। यहाँ पर आ जाओ, री ऑर्डर लेवल निकालना है सबसे पहले, फिर आता है MINIMUM LEVEL, फिर MAXIMUM LEVEL। तो मैं सबसे पहले एक एक करके सॉल्यूशन करना शुरू करता हूँ। तो रिक्वायरमेंट नंबर 1 जो हमारी कौन सी है, री ऑर्डर लेवल की। तो अब तक तो आपको फॉर्मूले याद हो गए होंगे। री ऑर्डर लेवल का फॉर्मूला क्या था? वो था maximum consumption, maximum consumption multiply maximum time या पीरियड, जो भी बोल लो, लीड टाइम बोल लो, पीरियड बोल लो, है ना। तो ये था। तो मैक्सिमम कंजप्शन जो है वो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, वो क्वेश्चन में मैक्सिमम कंजप्शन के बारे में दे रखा है कि मैक्सिमम कंजप्शन जो है आपका वो 20 यूनिट पर डे आता है। तो 20 यूनिट्स पर डे आता है, ये क्वेश्चन में गिवन है। तो मल्टीप्लाई, फिर आपके पास आता है मैक्सिमम पीरियड कितना है, तो मैक्सिमम पीरियड भी क्वेश्चन में गिवन है, वो है 15 डेज का। तो इस हिसाब से आपके पास आ गया वो 300 यूनिट्स का आ गया री ऑर्डर लेवल। री ऑर्डर लेवल कितना हो गया, 300 यूनिट्स का। बात समझ में आती है? ठीक है। पॉइंट नंबर आ जाओ 2 पे। तो 2 की रिक्वायरमेंट क्या थी बेटा? 2 की रिक्वायरमेंट थी मिनिमम, 2 की रिक्वायरमेंट थी MINIMUM LEVEL। तो MINIMUM LEVEL की बात कर लेते हैं। MINIMUM LEVEL का फॉर्मूला क्या था? तो MINIMUM LEVEL का फॉर्मूला जो था वो था, ये लो मैं ब्लैक पेन से लिखता हूँ क्योंकि इसमें कॉन्सेप्ट है, थोड़ा सा ध्यान से देखना। वो था reorder level, reorder level minus plus reorder quantity, reorder quantity, ये दोनों तो आपके पास है, minus minimum consumption, minimum consumption multiply minimum lead time या मिनिमम पीरियड। अब इस क्वेश्चन को अगर मैं एक बार देखो, मैंने इसलिए लिख लिया है ताकि मुझे दिखाना पड़ता है बीच बीच में। तो यहाँ पे देखो री ऑर्डर लेवल वो आपने निकाल लिया है, री ऑर्डर क्वांटिटी वो भी आपने फाइंड कर ली है। मिनिमम पीरियड अगर आप देखो ठीक है, क्वेश्चन के अंदर तो यहाँ पर मैं आपको दिखा दूं मिनिमम पीरियड भी दिया हुआ है, वो कितना दिया हुआ है, सिक्स डेज का। ओके, और यहाँ पे देखो एवरेज कंजम्पशन दे रखा है और मैक्सिमम कंजम्पशन, मिनिमम कंजम्पशन नहीं दे रखा, ये बड़ी दिक्कत की बात हो गई, क्योंकि देखो मिनिमम कंजम्पशन तो हर हालत में आपको चाहिए चाहिए, अगर आपको मिनिमम कंजम्पशन नहीं मिलेगा तो आप इसका आंसर नहीं कर पाओगे। लेकिन अगर आप देखो तो यहाँ एवरेज कंजम्पशन दे रखा है, एवरेज कंजम्पशन दे रखा है और मैक्सिमम कंजम्पशन दे रखा है। अब भाई आप एवरेज का फॉर्मूला याद करो दिमाग में क्या होता है, minimum plus maximum divided by two, यही तो होता है। तो बस उसके हिसाब से हम मिनिमम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे ज़रा मैं सॉल्यूशन करता हूँ, मैं ब्लैक पेन से कर दे रहा हूँ, ये मैं क्या कर रहा हूँ, ये नोट में सॉल्व कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। ये मैं क्या निकालने जा रहा हूँ, मिनिमम कंजम्पशन। मिनिमम कंजम्पशन बेटा मैं क्यों निकाल रहा हूँ ये बात आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि देखो मुझे इस फॉर्मूले को लगाने के लिए मुझे इस फॉर्मूले को लगाने के लिए मिनिमम कंजप्शन तो चाहिए चाहिए, और मिनिमम कंजप्शन क्वेश्चन में है नहीं, तो मुझे इस, इस फॉर्मूले का यूज़ करना पड़ेगा। तो मिनिमम कंजप्शन का फॉर्मूला बताओ क्या था, तो मिनिमम कंजप्शन का फॉर्मूला जो था वो होता है minimum consumption, sorry average consumption का फॉर्मूला। एवरेज कंजप्शन का फॉर्मूला क्या होता है, minimum consumption plus maximum consumption divided by two, यही तो फार्मूला होता है बेटा। एवरेज कंजम्पशन दे रखा है, एवरेज कंजम्पशन जो है वो 15 यूनिट्स का है और मिनिमम कंजम्पशन आपको निकालना है, मिनिमम कंजम्पशन आपको निकालना है और मैक्सिमम कंजम्पशन भी दे रखा है, तो मैक्सिमम कंजम्पशन जो है वो 20 यूनिट्स का दे रखा है डिवाइडेड बाय टू। अब मेरे ख्याल से आप इतने तो समझदार हो ही कि इसकी वैल्यू निकाल सकते हो। तो ये कितना हो गया, ये हो गया थर्टी, थर्टी माइनस ट्वेंटी यानी टेन यूनिट्स का आ गया। तो मिनिमम कंजम्पशन कितना आ गया बेटा, मिनिमम कंजम्पशन आपका आ गया टेन यूनिट्स का। तो अब मैं फटाफट से इस ऊपर वाले फॉर्मूले में रखूंगा, इस वाले फॉर्मूले में वैल्यू रखूंगा। तो निकालो जरा MINIMUM LEVEL वाले फॉर्मूले में, MINIMUM LEVEL वाले फॉर्मूले में रखते हैं। बताओ री ऑर्डर लेवल क्या था, तो री ऑर्डर लेवल था आपका अभी अभी आपने निकाला 300 यूनिट का, उसके बाद प्लस री ऑर्डर क्वांटिटी क्या थी, तो री ऑर्डर क्वांटिटी थी 200 यूनिट्स की, माइनस मिनिमम कंजम्पशन कितना आया 10 यूनिट का, और multiply minimum lead time, minimum lead time six days का। बस आप सॉल्व करो, आपका आंसर आ जाएगा। क्या आंसर आएगा फटाफट से, ये हो गए 500 यूनिट्स और यहाँ पर कर देते हैं 60 यूनिट्स, तो ये हो गए आपके कितना, 440 यूनिट्स। ठीक है, तो ये वाला भी बात आपकी सॉल्व हो गई। तो मैंने आपका देखो री ऑर्डर लेवल निकाल लिया, MINIMUM LEVEL निकाल लिया, MAXIMUM LEVEL निकाल लिया। आप क्या चाहिए, डेंजर लेवल। डेंजर लेवल आप पहली बार निकाल रहे हो, इससे पहले वाले क्वेश्चन में नहीं था। तो मैं डेंजर लेवल का फॉर्मूला एक बार दिखाऊं आपको क्या था। ये देखो डेंजर लेवल का फॉर्मूला क्या था, एवरेज कंजम्पशन और रीऑर्डर पीरियड जो इमरजेंसी के हिसाब से आपको दिया गया है। तो यहाँ पर डेंजर लेवल की कैलकुलेशन करते हैं। तो आ जाइए करते हैं डेंजर लेवल, पॉइंट नंबर 4 जो आपका क्या है, डेंजर लेवल। तो डेंजर लेवल की कैलकुलेशन करो, क्या फॉर्मूला बताया डेंजर लेवल का, बताओ फटाफट से बताओ अपनी कॉपी में देख के। डेंजर लेवल का फॉर्मूला है, MINIMUM LEVEL निकाल लिया मैंने, एक minute, reorder level, MINIMUM LEVEL, reorder quantity, maximum एक छूट गया हमारा, हमारा ये जो कैलकुलेशन है वो छूट गई है। इसमें क्या है, ये जो MINIMUM LEVEL का है ये MAXIMUM LEVEL का फॉर्मूला लग गया। ये बेटा MAXIMUM LEVEL निकाल लो, इसको बोलते हैं MAXIMUM LEVEL। ठीक है, MAXIMUM LEVEL निकल गया, ये थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, ये MAXIMUM LEVEL का निकल गया आपका, और ये भी आपका क्या है, MAXIMUM LEVEL, MAXIMUM LEVEL आ गया। अब डेंजर लेवल की बात कर लेते हैं। तो डेंजर लेवल अभी हमारा एक छूट रहा है MINIMUM LEVEL, वो भी हम निकालेंगे। तो आ जाइए ज़रा डेंजर लेवल की बात करते हैं। डेंजर लेवल का फॉर्मूला क्या था, एवरेज कंजम्पशन, एवरेज कंजम्पशन और मल्टीप्लाई इमरजेंसी पीरियड। ठीक है, इमरजेंसी क्या आ गया, पीरियड। ये क्वेश्चन में गिवन है, एवरेज कंजम्पशन गिवन है आपका 15 यूनिट्स का, 15 यूनिट्स का, और इमरजेंसी पीरियड जो है वो है, एक मिनट रुक जाओ, एवरेज कंजम्पशन कितना है, एवरेज कंजम्पशन, एवरेज कंजम्पशन 15 यूनिट्स का है, और इमरजेंसी पीरियड जो है वो दिया है 4 डे का, 4 डेज का। तो ये हो गए आपके 60 यूनिट्स। ठीक है, तो एक बार मैं क्वेश्चन पे दोबारा से आ जाऊं। क्वेश्चन में देखो मैंने रीऑर्डर लेवल बता दिया, MAXIMUM LEVEL निकाल लिया हमने, और डेंजर लेवल। MINIMUM LEVEL छूट गया था हमसे, तो MINIMUM LEVEL की बात कर लेते हैं। तो MINIMUM LEVEL का फॉर्मूला बताओ क्या था, तो आ जाइए ज़रा यहाँ पर MINIMUM LEVEL का फॉर्मूला, MINIMUM LEVEL, तो MINIMUM LEVEL का फॉर्मूला क्या था, मैं एक बार फटाफट से आपको दिखा देता हूँ कि MINIMUM LEVEL का फॉर्मूला क्या था। यहाँ पे देखिए MINIMUM LEVEL क्या था, reorder level, average consume, normal consumption, normal lead time. अगर नॉर्मल नहीं है तो एवरेज ले सकते हो आप, ठीक है। ये देखिए, तो अकॉर्डिंगली हम करते हैं ज़रा फटाफट से इसको सॉल्व करते हैं। तो MINIMUM LEVEL का फॉर्मूला लिख लेते हैं। ये हो गया आपका reorder level, reorder level minus क्या था, एवरेज कंजम्पशन, एवरेज कंजम्पशन। अब बेटा कंजम्पशन की जगह यूजेस का भी यूज़ करते हो आप, और मल्टीप्लाई एवरेज लीड टाइम, ठीक है, एवरेज लीड टाइम या एवरेज पीरियड कुछ ही बोल सकते हो। तो आ जाइए जरा, रीऑर्डर लेवल अभी हमने निकाला 300 यूनिट्स का, तो नॉर्मल या एवरेज, तो मेरे पास यहाँ पर नॉर्मल या एवरेज में से मैं देख लूँगा मेरे को क्या गिवन था। तो मेरे पास एवरेज कंजम्पशन है, एवरेज कंजम्पशन कितना है, वो है 15 यूनिट्स का, और मल्टीप्लाई एवरेज लीड टाइम, तो एवरेज लीड टाइम आपका ये भी गिवन है, ये है 10 डेज़ का। तो बस फटाफट से आप वैल्यू रखो और आपका आंसर आ जाएगा। ये हो गया 300 यूनिट्स और माइनस कर दो 150 यूनिट्स का, तो ये आंसर कितना आ गया, 150 यूनिट्स। ओके, बात समझ में आ रही है? देखो भाई चैप्टर में थोड़ा सी फॉर्मूले वाइज तो बात है, क्वेश्चन बड़े तो हैं, लेकिन अगर आप करते रहोगे तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी। चलो आज का लास्ट क्वेश्चन करते हैं। मैं एक क्वेश्चन और कराने कह रहा था, लेकिन वो शायद बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी, तो मैं आने वाली किसी वीडियो में करा दूंगा उसको। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। ये लो आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर 4, देखिए क्या कह रहा है। एक मेडिकल है जो मैन्युफैक्चर करता है एक स्पेशल प्रोडक्ट जिसकी आईडी जो है वो ए आईडी के नाम से है। 1998 में ये से इन्होंने करना शुरू किया था या जो भी है। इनकी मंथली डिमांड जो है वो 1000 यूनिट्स की है। उसके बाद मंथली डिमांड 1000 यूनिट्स की, उसके बाद कॉस्ट जो आती है ऑर्डर को प्लेस करने की वो आती है आपकी 100, annual carrying cost 15, normal uses 50 unit पर वीक, ठीक है, पर वीक 50 यूनिट, ध्यान रखना इस बीच का। आगे बढ़ते हैं, मिनिमम यूजेस जो है वो 25 पर वीक है। फिर आता है आपका मैक्सिमम यूजेस 75 पर वीक है और ऑर्डर जो है वो है आपका 4 टू 6 वीक का। तो आपको ये कुछ कैलकुलेशन करके दिखानी है जिसमें आपके पास आ रहा है रीऑर्डर क्वांटिटी, फिर आते हैं आपके पास रीऑर्डर लेबल, फिर आपका MINIMUM LEVEL, MAXIMUM LEVEL, ठीक है। ये कुछ बातें आपके सामने आ गई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कैलकुलेशन करना। तो स्टार्ट करते हैं, आ जाइए सॉल्व करते हैं इसको। सॉल्यूशन फर्स्ट पार्ट का, रीऑर्डर, रीऑर्डर क्वांटिटी। बेटा रीऑर्डर क्वांटिटी का मतलब वही मैंने बोला था, अगर आपको ना पता चले तो EOQ निकालना पड़ेगा आपको। तो EOQ निकालने के लिए आपको एनुअल रिक्वायरमेंट चाहिए, जो एनुअल रिक्वायरमेंट नहीं पता आपको, तो मैं यहाँ निकाल लूँगा कि एनुअल यूजेस कितना है, यो एनुअल यूजेस कितना है। कैसे निकालूंगा बेटा, 50 यूनिट पर वीक का आपका यूज होता है और पूरे साल में कितने वीक होते हैं, 52 वीक्स होते हैं, ठीक है। तो बता दो जरा कितना आ गया ये, 52 मल्टीप्लाई 50, तो ये 2600 यूनिट्स आपकी एनुअल रिक्वायरमेंट है, ठीक है। अब मैं EOQ यानी ECONOMIC ORDER QUANTITY निकालूंगा, 2 multiply A multiply O divided by C। तो निकालते जरा, 2 एनुअल रिक्वायरमेंट कितनी है 2600, ऑर्डरिंग कॉस्ट थी अभी, अभी यहाँ पर देख लो ऑर्डरिंग कॉस्ट कितनी है 100 और केयरिंग कॉस्ट कितनी है 15, तो यहाँ पर 100 और फिर डिवाइडेड बाई 15। तो इसको सॉल्व करते हैं, आंसर क्या आता है जरा फटाफट से देखते हैं। 2600 मल्टीप्लाई 100 मल्टीप्लाई 2 डिवाइडेड बाई 15 और इसका करेंगे अंडर रूट, तो अंडर रूट आ रहा है वन सेवेंटी एट्टी, सॉरी वन एट्टी, एक बार दोबारा से करें, 2600 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 100 और डिवाइडेड बाई 15 और फिर इसका करेंगे अंडर रूट 186 या 176, 186, पता नहीं मेरे कैलकुलेटर में कम दिख रहा है, तो ये 186 यूनिट अप्रोक्स ठीक है, आगे चलते हैं। अब ये वाली कैलकुलेशन तो हमारी हो गई। अब आता है आपका रीऑर्डर लेवल। तो रीऑर्डर लेवल का फॉर्मूला लगाओ, कैलकुलेशन नंबर टू। इसमें क्या निकालना है आपको, रीऑर्डर, रीऑर्डर लेवल। तो रीऑर्डर लेवल का फॉर्मूला बताओ क्या था, इसका फॉर्मूला था मैक्सिमम कंजम्पशन, मैक्सिमम यूजेस लिख लो, चाहे चाहे कंजम्पशन लिख लो, मल्टीप्लाई मैक्सिमम टाइम या पीरियड। तो मैक्सिमम कंजम्पशन जो आपका यहाँ पर आ रहा है वो गिवन है क्वेश्चन में, वो सेवेंटी फाइव, 75 पर वीक है, 75 यूनिट्स पर वीक। और मैक्सिमम लीड टाइम जो है वो भी गिवन है 6 वीक का। तो बताओ कितना आ गया, 75 मल्टीप्लाई 6, ये आ गए 450 यूनिट्स, 450 यूनिट्स। ठीक है, तो मैंने रीऑर्डर लेवल भी कैलकुलेट कर लिया। अब मुझे MINIMUM LEVEL चाहिए। MINIMUM LEVEL में दोनों का यूज़ होता है, ये तो बात आपको पता है। तो आ जाइए MINIMUM LEVEL की बात करते हैं। अब चाहिए हमें MINIMUM LEVEL, देखते जाइए फटाफट से। कैलकुलेशन नंबर थर्ड जो आपकी क्या आएगी, MINIMUM LEVEL। तो MINIMUM LEVEL का फॉर्मूला क्या होता है, तो MINIMUM LEVEL का फॉर्मूला होता है reorder level, reorder level plus, नहीं MINIMUM LEVEL ना, reorder level minus normal uses, normal usage और multiply normal lead time, normal period. अगर आपको नॉर्मल ना गिवन हो तो आप क्या निकालोगे, एवरेज निकाल लोगे। तो MINIMUM LEVEL निकालते हैं ज़रा फटाफट से। रीऑर्डर लेवल अभी अभी हमने कैलकुलेट किया था जो आपका आ रहा था 450 यूनिट्स का, माइनस नॉर्मल यूसेज। तो नॉर्मल यूसेज दे रखा है क्वेश्चन के अंदर, वो है 50 units per week, multiply normal lead time. Normal lead time नहीं है लेकिन मिनिमम और मैक्सिमम है तो मैं एवरेज निकाल लूँगा। तो 4 प्लस 6 यानी 10, 10 का हाफ 5, तो 5 वीक्स। तो ये आपका आंसर आ जाएगा कितना, तो ये हो जाएंगे 450 माइनस 250, it means two fifty, two fifty हो गया 200 यूनिट्स। ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ कैलकुलेशन नंबर थर्ड जो आपका है MAXIMUM LEVEL। तो ये हो गया MAXIMUM LEVEL। तो MAXIMUM LEVEL का फार्मूला बताओ क्या होगा। MAXIMUM LEVEL का फार्मूला ये देखो क्या था, reorder level plus reorder quantity माइनस मिनिमम यूजेस या मिनिमम कंजप्शन जो भी लिखना चाहो, मल्टीप्लाई मिनिमम पीरियड या मिनिमम लीड टाइम जो भी लिखना चाहो, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाओ फटाफट से, री ऑर्डर लेवल अभी अभी हमने कैलकुलेट किया था वो था 450 यूनिट्स का। आगे बढ़ते हैं, री ऑर्डर क्वांटिटी, तो री ऑर्डर क्वांटिटी भी हमने फाइंड किया था, वो था 186 यूनिट का, 186 यूनिट्स का minus minimum consumption, minimum consumption दे रखा है, ये दे रखा है 25 पर वीक, ठीक है, और मल्टीप्लाई मिनिमम पीरियड ये भी दे रखा है 4 वीक्स। आ जाओ जरा फटाफट से, इन दोनों को करो प्लस और इनको करो माइनस, तो ये हो जाएगा 450 प्लस 186, इट मीन्स ये हो गया 636 माइनस 100, तो ये कितना आ गया, ये हो गया 536 यूनिट्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लास्ट की कैलकुलेशन, ये फोर्थ थी और लास्ट की फिफ्थ जो है आपका एवरेज स्टॉक लेवल। तो एवरेज स्टॉक लेवल निकालने में तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, क्योंकि देखो उसमें क्या था, minimum stock level maximum divided by 2। यहाँ पे देखो मिनिमम कितना है 200, मैक्सिमम कितना आया 536 डिवाइडेड बाई 2। तो लिख लेते हैं फॉर्मूला क्या था, minimum level plus maximum level divided by 2। तो मिनिमम लेवल आपका कितना हो गया बेटा, वो हो गया 200 यूनिट्स का, और मैक्सिमम कितना हो गया 536 यूनिट का डिवाइडेड बाई 2। तो ये आपके कितने आ गए, प्लस माइनस करते हैं, ये हो गया 200 यूनिट प्लस 536 डिवाइडेड बाई 2, 368 यूनिट्स, ठीक है। बस हो गया हमारा आज की वीडियो में इतना ही। एक क्वेश्चन मेरा एग्जाम से रिलेटेड है, वो मुझे कराना है, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं लूँगा एग्जाम से रिलेटेड। अब बात आती है B.COM वालों से रिलेटेड थोड़ी सी। बेटा आप अपनी 10 ईयर खोलेंगे, 10 ईयर में जितने भी MATERIAL COST के क्वेश्चंस होंगे वो सारे आपको सॉल्व करने हैं। आप इजीली कर सकते हो अगर ये मेरे 4 क्वेश्चन आज वाले और 3 क्वेश्चन फर्स्ट वीडियो वाले अगर आपने सही से समझ लिए तो आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सारी चीज़ों को नोट कर रहे हैं अपनी कॉपी में, ऐसे उम्मीद करता हूं, और आप वीडियो को शेयर करेंगे ये भी मैं उम्मीद करता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय।